अईने हिंदी के एक नए एपेसोड में आपका स्वागत है जो आपके लिए लेकर के आते हैं इंडियन डिफेंस की टॉप फॉर अपडेट्स को और आज के अपने अपडेट के शुरुआत करेंगे हिंदुस्तान एरोनौटिक्स लिप्डेट से हिंदुस्तान एरोनौटिक्स लिप्डेट इससे में इंडियन एरफोस के साथ एक बड़े निगोशेशन को लेकर के आगे बढ़ रही है दरसल हिंदुस्तान एरोनौटिक्स लिप्डेट दोसो चालिस एल थर्टीवन इंजन्स के कॉन्ट्रैक्ट को लेकर के इंडियन के सुखोई 30 MKI fighter aircraft में किया जाता है और रिपोर्ट्स में ये बताया जा रहा है कि इसी financial layer के अंत तक हिंदुतान aeronautics limited इस deal को finalize कर सकेगी ताकि इंडिन एरफोर्स की जो सुखोई की fleet है उसको support प्रदान किया जा सके दरसल सुखोई 30 MKI में AL 31 engine इस्तेमाल किया जाते हैं लेकिन जो initial batches के सुखोई थे अब उन में engine replacement का time आ चुका है और इसलिए इस बड़ी संख्या में जो engines हैं इनकी खरीद की जा रही है सुखोई 30 MKI इंडिन एरफोर्स की backbone माने जाते हैं और ये वर्ष 2040 तक इसी प्रकार service में बने रहेंगे HL का ये कहना है कि अभी तक जो response आया है वो positive ही रहा है और बहुत जल्द वो इस चीज़ को लेकर के confident है कि अगले 6-8 महीनों में जो contract है उसको finalize कर दिया जाएगा इंडिन एरफोर्स इस समय 260 की संक्या में तो कोई 30MKI fighter jets को operate करती है और इनमें से older batch के जो aircraft है अब उनमें engine replacement का time आ चुका है और जल से जल जब replacement है उसको करना भी पड़ेगा दरसल ये जो engines है ये हिंदुस्तान आरोनाटक स्रिम्टेट की जो corrupt division है वहाँ पर बनाये जाएंगे ना सिर्फ रेशन aircraft के engine यहाँ पर बनाये जाते हैं बलकि ये division आप दूसरे जो महत्तपूर्ण रोल है उनको भी अदा करती है जैसे की overhauling, repair या फिर engine में किसी प्रकार केकर damage आते है तो उसको rectify करने का काम भी यही division पूरा करती है और उनका ये कहना है क्योंकि सुकोई 30MKI या अभी लंबे समय तक service में रहेंगे तो उनके रक रकाओ की जिम्मेदारी भी हमारे कंधों पर है और हम नहीं चाहते कि कोई भी ऐसा दबाओ बने या किसी भी आभाओ में हम जो aircraft है उनको maintain ना कर सके इसलिए हम पहले से ही ये जो approach है अपनी उसको अपना रहे हैं और वर्ष के अंतक या अगले वर्ष के शुरुवात में दे दी जाएगी जसलिए भारत का एक flagship project है जिसके अंतर गर्ड एक 5.5 generation का जो aircraft है वो तैयार किया जा रहा है जो कि इंडिन एफोस की requirements के आधार पे होगा रेपोर्स में ये बताया जा रहा है कि हाला कि अभी जो clearance है इ पूरे हो चुके हैं और इस प्रोग्र्स के बावजूद भी हिंदुस्तान अरनाटिक्स लिम्टेट और डिफेंस अचन डेवलप्मेंट ऑगनाइजिशन अभी तक प्राइवेट पार्टनर्स का चैन नहीं कर सके हैं या जो प्राइवेट पार्टनर्स हैं उनको फानिला के काम करेंगे और यह जो प्रोग्रेम है इसको आगे बढ़ाया जाएगा हाला कि कई पोटेंशिल पार्टनर्स है जिनके साथ इस समय हिंदुस्तान अरनाटिक्स लिम्टेट और डियाडियो का जो डिसकेशन है वो चल रहा है रेपोर्ट्स यह बताती हैं कि जो पॉस्ट कि बाकी 100 यूनिट्स होंगी वो मार्क टू वैरियंट की होंगी जो कि अभी जो हमारे सुदेशी इंजन से उनके साथ देखने को मिलेंगी लेकिन अब यह बताया जा रहा है क्योंकि जेट इंजन डील अभी क्योंकि लगातार डेले हो रही है इसके चलते आगे चलके जो म की संख्या को पार कर सकते हैं हमारे गली बड़ इपडेट आ रही है हिंदुस्तान ऐरोनाटिक्स लिम्टेट से दोस्तों हिंदुस्तान ऐरोनाटिक्स लिम्टेट इस समय तेजस प्रोग्राम को लेकर के काफी गंभीर है और हाली में हिंदुस्तान ऐरोनाटिक्स लिम्ट किये गए है और इनकी manufacturing लगबग लगबग complete हो चुकी है और यह financial year खत्म हो उससे पहले तकरीबन 8 aircraft इंडिन एर फोस को successfully deliver किये जा चुकेंगे दरसल आपको बताना चाहेंगे यह बड़ा development तब देखा गया जब हाली में light combat aircraft के trainer variant जो कि LT 5201 है उसकी पहले उडान को आयजित किया गया था तकरीबन last month और अब यह जो बड़ा announcement है यह HL के द्वारा करा गया है हिंदुस्तान एरनॉर्टिक सिम्डेट को total 18 trainers का जो order है वो प्राप्थ हुआ है और इसमें से 8 से 10 जो structures है वो अलग-अलग अपने development की stages में है और मार्च 2024 तक यह सारे जो trainer aircrafts हैं यह Indian Air Force को deliver किये जाएंगे इनमें से वो aircraft भी शामिल है जिसकी last month पहली उडान आयजित करी गई थी जो था tail number LT 5201 यह भी Indian Air Force को successfully deliver कर दिया जाएगा दरसल हिंदुस्तान Aeronautics Limited का plan इससे में काफी aggressive है उनका कहना है कि इस वर्ष के अंत से पहले 6 trainer aircraft इंडिन Air Force को join कर चुके होंगे और जो additional 2 हैं यह मार्च 2024 तक इंडिन Air Force को join कर लेंगे वर्ष 2021 में Union Cabinet ने तकरीबन 10 की संख्या में तेजस मार्क 1A trainers का जो order है वो place किया था और इनको हिंदुस्तान Aeronautics Limited पूरा करने के लिए अपनी जीजान लगा चुकी है HL का यह कहना है कि उनकी जो नई production line है इसके active होने के बाद जो तेजस के orders हैं उनको हम rapidly पूरा कर सकेंगे और Indian Air Force अगर additional तेजस के order place करती है तो वो भी timely delivery की जो capability है वो हमारे पास अब उपलब्ध हो चुकी है और ऐसे में हम समय रहते Indian Air Force की सारी requirements को पूरा करने के लिए अब योग्य बन चुके है हमारी एकली बड़ी update Dassault Aviation से आ रही है Dassault Aviation के अधिकारियों ने मीडिया से बात करत वे ये बताया कि राफल के जो future variants होंगे जिनमें F4.2 और राफल F5 standard होने वाले हैं उनको इस प्रकार से तयार किया जाएगा कि जो seed missions है यानि suppression of enemy air defense mission है उनको easily execute किया जा सके उन्होंने कहा कि आज modern warfare का domain लगातार change हो रहा है और हमें अपने fighter jets को उसी प्रकार से evolve करने की जरूरत है और ये काम आपको राफल F4.2 और राफल F5 standard में देखने को मिलेगा जहाँ पर हम उन्हें इस प्रकार से तयार कर रहे हैं कि enemy के जो air defenses हैं उनको effectively neutralize किया जा सके और ये जो advanced variant होंगे राफल के ये modern warfare के हिसाब से तयार किये जा रहे हैं जहाँ पर enemy air defenses के लिए ये एक बहुत बड़ा खत्रा होंगे इनको नए system, नए electronics और नए weapons से equip किया जाएगा जिसके बाद इनकी जो seat capability है वो काफी जादा बढ़ जाएगी ये जो variants होंगे ये hostile air defense systems को neutralize कर सकेंगे बिना उनके radar के पकड़ में आए हलाकि इसको लेकर के जादा information तो उन्होंने जामने नहीं रखी है लेकिन माना जा रहा है कि जो F4.2 standard है उस पे काम उल्रेडी शूरू किया जा चुका है ये aircraft भले ही multi-role capabilities के साथ में आएगा लेकिन इसके जो air to ground attack capability है उसको कई गुना जादा enhance किया जाएगा ताकि जो आज के अलग-अलग प्रकार के missions हैं उनको easily पूरा किया जा सके दोस्तो suppression of enemy air defense system या suppression of enemy air defense जोता है ये एक visas प्रकार का mission होता है जहाँ पर air force के द्वारा दुस्मनों के जो air defense systems हैं उनको तबाह किया जाता है ताकि आने वाले जो strike package हैं उनको कोई दिक्कत ना हो जैसे हमने रशिया युक्रेन युद्ध में देखा कि शुरुवाती दिनों में रशिया के air force के द्वारा लगातार युक्रेन के जो air defense systems हैं उनको target किया गया ताकि एक safe environment वहाँ पर बनाया जा सके दूसरे fighter jets के operate होने के लिए तो यही काम राफल भी आने वाले भविश्य में करेगा आपको मताना चाहेंगे कि भारत भी इस समय राफल F-4 standard को लेकर के फ्रांस से बातचीत कर रहा है और MRFA में F-4 standardic problem दावेदार के तौर पर देखा भी जा रा है